आइए आज हम बात करते हैं Yersinia enterocolitica की। तो देखिए Yersinia enterocolitica, यहाँ पे देखिए अगर हम इसमें एल्गोरिथम की बात करें तो देखिए बेसिलाई होता है और ये देखिए ऑक्सीडेज निगेटिव होता है और hydrogen sulphide production on TSI अगर ये भी निगेटिव होता है, ठीक है। तो कुल मिला के देखिए निगेटिव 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 ही होता है, ठीक है। तो ये हुआ। यहाँ देखिए यर्सिनिया, तो यर्सिनिया देखिए पूरी तरह से बेसिलाई भी नहीं होता, ठीक है, बल्कि ये क्या होता है रॉड और कोको बेसिलाई, ठीक है, रॉड शेप में भी देखने को मिल सकता है या कोको बेसिलाई देखने को मिल सकता है। तो ये हुआ इसका एल्गोरिदम। यहाँ पर देख लिया। एल्गोरिदम हम बार बार क्यों देख रहे हैं, क्योंकि हमको याद करना या कंपेयर करना या इंटीग्रेट करना आसान रहेगा, ठीक है, क्योंकि हमको बाद में याद यही करना है। तो इसको जब यहाँ पे याद रहेगा तो हमारा सारा फीचर हमको याद हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा एल्गोरिदम। तो ये देखिए ग्राम निगेटिव प्लियोमॉर्फिक रॉड या कोकोबेसिलस होता है, ठीक है, विद बाइपोलर स्टेनिंग। तो यहाँ पे हमको बाइपोलर स्टेनिंग देखने को मिलेगी, ग्राम निगेटिव होगा ही और ये रॉड या कोकोबेसिलस होगा। और usually transmitted from pet faeces, ठीक है, तो मोस्टली ये पेट के फीसेस से ये ट्रांसमिट होता है या कॉन्टामिनेटेड मिल्क से या पोर्क से, ये इसके मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात की गई। अच्छा, आगे अब हम बात करने से पहले पहले हम इसके वो टाइप की बात कर लें। तो देखिए यर्सिनिया ये तीन टाइप का होता है मोस्टली, ठीक है। तो इसमें देखिए Yersinia pestis, Yersinia pseudo tuberculosis और Yersinia enterocolitica. तो यहाँ पे Yersinia enterocolitica की बात की जा रही है, जबकि Yersinia पेस्टिस जो होता है ना ये प्लेग कॉज करता है। और प्लेग जो होता है ये देखिए ये भी तीन टाइप का होता है, ब्यूबोनिक प्लेग और सेप्टिसीमिक प्लेग और न्यूमोनिक प्लेग। तो इसके बारे में हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं, बस यहाँ पे ये बता दें कि ब्यूबोनिक प्लेग देखिए यहाँ से हमको पता चला कि लिम्फ नोड का इन्वॉल्वमेंट होगा, सेप्टिसीमिक प्लेग यानी यहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन में हमको देखने को मिलेगा, और न्यूमोनिक प्लेग यानी यहाँ पे हमारे लंग्स का इन्वॉल्वमेंट होगा, ठीक है। तो ये चीज़ हुई और इसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। जबकि देखिए स्यूडो ट्यूबरक्लोसिस यानी Yersinia pseudo tuberculosis या Yersinia enterocolitica, ये देखिए इसके फीचर यहाँ पे बताया गया, मीन्स यहाँ पे फीचर इसका बताया गया है Yersinia enterocolitica का, लेकिन स्यूडो ट्यूबरक्लोसिस का फीचर जो होता है वो इससे एकदम सेम होता है, मिलता जुलता है। तो देखिए ग्राम निगेटिव प्लियोमॉर्फिक रॉड या कोकोबेसिलाई विद बाइपोलर स्टेनिंग, ये तो सब में होगा, ठीक है, तीनों टाइप में। और उसके बाद फिर इसके ट्रांसमिशन की जो बात की गई कि पेट के फीसेस से इसका ट्रांसमिशन हमको देखने को मिलता है, जैसे जैसे कैट या डॉग से या कंटामिनेटेड मिल्क से या पोर्क से। और can cause acute bloody diarrhoea, तो ये एक्यूट ब्लडी डायरिया कॉज करेगा। क्यों? क्योंकि ये जाता है सीधे जीआईटी में और जीआईटी में ये इंटेरोसाइट को डैमेज करने लगता है, ठीक है। इंटेरोसाइट पे यहाँ पे एडिशन हो जाता है इसका और उसके बाद फिर ये इन्वेड करने लगता है, और जब इन्वेड करता है तो यहाँ पे इन्फ्लामेशन भी होती है, ठीक है। इन्फ्लामेशन होगी, नेक्रोसिस वगैरह देखने को मिलेगी, इसी वजह से एक्यूट ब्लडी डायरिया हमको देखने को मिलेगा और स्यूडो अपेंडिसाइटिस हमको देखने को मिलेगा। और स्यूडो अपेंडिसाइटिस क्यों देखने को मिलेगा? क्योंकि ये जो होता है ये जाके इलियम में, ठीक है, टर्मिनल इलियम में यहाँ पे जाके, ठीक है, टर्मिनल इलियम पे यहाँ पे इन्फ्लामेशन कॉज करेगा और टर्मिनल इलियम यहीं पे जो हमारी अपेंडिक्स होती है, तो यहाँ पे जब इन्फ्लामेशन कॉज करेगा इसको जैसे ये सूडो अपेंडिसाइटिस कॉज करेगा, यानी ऐसा लगेगा कि अपेंडिक्स का पेन हो रहा है लेकिन टर्मिनल इलियम वगैरह पे ये जाके एडिनाइटिस कॉज करेगा, जिसकी वजह से हमको ऐसा लगेगा कि अपेंडिक्स का पेन है, लेकिन अपेंडिक्स होगा नहीं, तो इसी वजह से हम बोलते हैं सूडो अपेंडिसाइटिस। तो इस सूडो अपेंडिसाइटिस कॉज करेगा। देखिए बताया गया मैकेनिज्म भी कि राइट लोअर एब्डोमिनल पेन, तो राइट लोअर एब्डोमिनल पेन देखने को मिलेगा क्योंकि मेसेंटेरिक एडिनाइटिस, तो मेसेंटेरिक एडिनाइटिस या टर्मिनल इलियाइटिस हमको देखने को मिलेगा। तो मेसेंटेरिक एडिनाइटिस, ठीक है, तो मेसेंटेरी में भी हमको एडिनाइटिस देखने को मिल सकता है, टर्मिनल इलियाइटिस देखने को मिलेगा, और राइट लोअर एब्डोमिनल, ठीक है, तो राइट लोअर एब्डोमिनल में हमारा टर्मिनल इलियम होता है और मेसेंटेरिक एडिनाइटिस भी हमको यहीं देखने को मिलेगी। इस वजह से ऐसा लगता है कि ये अपेंडिसाइटिस का पेन है, इसी वजह से ये सूडो अपेंडिसाइटिस कॉज करता है, यानी इसको आप सूडो अपेंडिसाइटिस बोलते हैं। तो ये सारे तो बच्चों में देखने को मिलते हैं, ठीक है, ब्लडी डायरिया या सूडो अपेंडिसाइटिस ये मोस्टली बच्चों में देखने को मिलता है। जबकि हम एडल्ट्स में बात करें तो reactive arthritis in adults, adults में हमको रिएक्टिव अर्थराइटिस यानी सिस्टमिक डिसीज हमको देखने को मिलती है एडल्ट्स में। तो एडल्ट्स में हमको रिएक्टिव अर्थराइटिस देखने को मिलेगा। ये हो गया हमारे Yersinia enterocolitica का। तो देखिए यहाँ पे इंटेस्टाइन हमको समझ में भी आ रहा है कि इंटेस्टाइन पे जाके डैमेज करेगा, उसी वजह से ब्लडी डायरिया कराएगा और सूडो अपेंडिसाइटिस कॉज कराएगा। और इसका मोड ऑफ ट्रांसमिशन की बात की गई तो ये पेट फीसेस या कंटामिनेटेड मिल्क या पोर्क से ये ट्रांसमिट होता है। और इसके बात की गई तो ग्राम निगेटिव होगा ही, और प्लियोमॉर्फिक रॉड या कोकोबैसिलाई होता है, यानी ये प्लियोमॉर्फिक होगा।